Hello friends, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल में। आज हम जिस प्रोजेक्ट पे काम करेंगे वो होगा एक 12 वोल्ट Battery Charger जो कि 10 एम्पेयर का होगा और इसको आप इजीली घर पे बना सकते हैं। बहुत ही चीप प्राइस में ये तकरीबन छः सौ रुपये के आसपास बन के कंप्लीट तैयार हो जाएगा। अगर यही चार्जर आप ऑनलाइन लेने जाते हो या लोकल मार्केट में लेने जाते हो तो लोकल मार्केट में तकरीबन पंद्रह सौ से अठारह सौ रुपये के आसपास मिलेगा और यही ऑनलाइन ढाई से तीन हज़ार रुपये के आसपास आपको मिलेगा बिना किसी वारंटी के साथ। और हम जो चार्जर बना रहे हैं दोस्तों, इस चार्जर को आपकी वारंटी भी रहेगी कि कुछ भी आप ख़राब होता है तो आप इजीली इसको चेंज कर सकते हैं, ठीक भी कर सकते हैं। और इस चार्जर के साथ आप कोई भी तरह की 12 वोल्ट की बैटरी इजीली चार्ज कर सकते हैं, चाहे वो ups की बैटरी हो, bike की हो, car की हो या bus की या inverter की, कोई भी बैटरी हो आप इजीली चार्ज कर सकते हैं। तो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को पूरा ज़रूर देखें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें और जिसने भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब ज़रूर कर ले, साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस कर ले लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे ले रहा हूँ आठ एम एम वाला एम डी एफ बोर्ड जिसकी साइज़ है आठ बाई छः इंचज़ की, और एक मैं साइज़ ले रहा हूँ वो है छः बाई छः इंच की, और दो मैं यहाँ पे थ्री एम एम वाले एम डी एफ बोर्ड ले रहा हूँ, उनकी साइज़ है आठ बाई छः इंचज़ की। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे ट्रांसफार्मर ले रहा हूँ जो कि बारह वोल्ट दस एम्पेयर का बोल के आता है, लेकिन इसका जो करंटली लोड है वो तकरीबन छः या आठ एम्पेयर के आसपास रहता है। तो ये दो इंच तीन नंबर एल्युमिनियम वाइंडिंग के साथ ट्रांसफार्मर है जो कि आपको लोकल शॉप के ऊपर चार सौ रुपये से मिल जाएगा। तो मैंने इसकी जो बॉटम साइज़ है उसके नट बोल्ट लगाने के लिए होल कर लेता हूँ एम डी एफ बोर्ड में। आप एम डी एफ बोर्ड की जगह आप कोई भी दूसरी सीट ले सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने फिक्स कर दिया है। ये जो ट्रांसफार्मर है दोस्तों, ये आपका जो काम करता है वो एज ए जो हमारा डेस्कटॉप ups inverter होता है, डेस्कटॉप ups जिसको हम बोलते हैं, उसके जो ट्रांसफार्मर है सेम उसी के ऊपर काम करता है, एल्युमिनियम वाइंडिंग के साथ आता है, इसीलिए ये थोड़ा सस्ता आता है। अगर आप कॉपर वाइंडिंग लोगे तो आठ सौ से नौ सौ रुपये के आसपास आपको मिलेगा। तो इसके नट बोल्ट मैंने लगा दिए हैं। आप यहाँ पे नट बोल्ट का यूज़ ही करें और कोई चिपकाने की चीज़ का यूज़ ना करें। साथ में मैं इसके पैर भी लगा देता हूँ। तो मैंने यहाँ पैर लगाने के लिए ग्लूगन का ही यूज़ किया है जो कि ईज़िली इस पर ज़्यादा लोड नहीं आता। तो यहाँ पे मैं पहले एम डी बोर्ड के ऊपर मैंने होल वगैरह कर लिए थे पहले ही। तो मैं सबसे पहले यहाँ पे दो सौ बीस वोल्ट का फ्यूज़ लगा देता हूँ, फ्यूज़ और इंडिकेटर। और अब लगा रहा हूँ मैं on off switch. On off switch आप कोई भी ले सकते हैं, जो हमारे घरों की बिजली में जो काम में आता है सिक्स एम्पेयर वाला, वो भी आप काम में ले सकते हैं। तो मेरे पास अलग है तो मैं इसलिए मैं ले रहा हूँ इसको। एक मैं यहाँ पे दो सौ बीस वोल्ट का एलईडी इंडिकेटर ले रहा हूँ, बल्ब इंडिकेटर।
यहाँ पे मैं फाइव पिन वाला रोटरी स्विच ले रहा हूँ, जिसमें एक कोयल होती है दोस्तों इनपुट के लिए और बाकी की जो कोयल होती है वो अम्पेयर रोटेट करने के लिए होती है। साथ ही मैं इसका जो नोब है आगे का वो मैं वो भी लगा देता हूँ साथ में। अब मैं यहाँ पे ले रहा हूँ एम्पेयर मीटर। तो तीनों नट बोल्ट मैंने इस पर कंप्लीट कर दिया है, इसको फिक्स कर दिया पूरा। तो देख लीजिए, देखने में काफ़, काफ़ी अट्रैक्टिव लग रहा है। अब मैं दो वायर ले रहा हूँ, साथ में दो बैटरी क्लिप भी लेके और उस बैटरी क्लिप को वायर से कनेक्ट करके आपको दिखा देता हूँ। तो इसकी जो क्लिप होती है, चार्जिंग क्लिप होती है दोस्तों, वो इसी तरह से डिज़ाइन की जाती है कि इसके साथ एक नोब दी जाती है, उसके अंदर आप वायर छील के रख दीजिए और प्लायर से प्रेस कर दीजिए तो वो अच्छे से चिपक जाती है, आपको सोल्डरिंग करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। ये देखिए मैंने कनेक्ट कर दिया है इसके ऊपर, दोनों क्लिप हमारी पॉजिटिव और नेगेटिव तैयार है। अब मैं ग्लू गन की हेल्प से जो फ्रंट साइड का जो पैनल है, जो जिस पे हमने अमीटर और स्विच और फ्यूज़ वगैरह लगाए थे, वो यहाँ पे यूज़ करूँगा। मैंने यहाँ पे ग्लू गन का यूज़ किया है दोस्तों, आप चाहें तो फेविकोल और इंस्टेंट ग्लू का भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये देखिए मैंने दोनों साइड से चिपका दी है। अब इसके कनेक्शन में आपको दिखा देता हूँ। मैं 220 वोल्ट की टू कोर केबल ले रहा हूँ। यहाँ पे आपको थ्री कोर की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपकी टू कोर केबल है वो इनफ है। तो अपना पेस्ट पैसा वेस्ट ना करें, तो आप टू कोर केबल ही ले लें। तो इसको होल्ड करने के लिए मैं यहाँ पे एक गांठ लगा देता हूँ या नोट लगा देता हूँ, जो भी आप समझें। मैं आपको कनेक्शन दोस्तों पहले मैं करके दिखा भी देता हूँ और आपको इजीली डायग्राम भी मैं दूंगा। तो सबसे पहले हम एक वायर 220 वोल्ट का जो इनपुट का है वो डायरेक्ट हम फ्यूज़ से कनेक्ट करेंगे और फ्यूज़ से जो आउटपुट वोल्ट करंट आएगा उसको हम स्विच से कनेक्ट करेंगे, स्विच के इनपुट वाले यानी ऑफ पोर्शन के ऊपर। और आउटपुट के लिए हम एक इंडिकेटर का वायर लेंगे और एक ट्रांसफार्मर से इनपुट देंगे। तो मैंने जो हमारा 220 वोल्ट का जो इनपुट वायर है दूसरा वाला, वो इंडिकेटर के साथ मैच करके और रोटरी स्विच के इनपुट में कनेक्ट कर देता हूँ। तो ये कंप्लीट हो गया दोस्तों। दूसरा जो वायर है इंडिकेटर का और ट्रांसफार्मर का पहला वायर, दोनों को मैंने कनेक्ट करके एक वायर से कनेक्ट कर दिया और स्विच के आउटपुट में कनेक्ट कर दूंगा। मैं आपको डायग्राम दूंगा, आपको कहीं घबराने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों। तो अब ट्रांसफार्मर का जो दूसरा वायर है वो हम लेंगे, जो कि रोटरी स्विच के ऊपर आर वन are to जो भी होते हैं उनके ऊपर सीरीज में सारे के सारे कनेक्शन कर देंगे एक एक करके।
इसमें अगर आप कोई भी गलती भी कर देते हो आर वन are to में तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है दोस्तों। हाँ, अगर आप एक सीरीज़ में कनेक्शन करेंगे तो उसका जो एम्पेयर है वो इसी, उसी के अकॉर्डिंग काम करेगा। तो हमारे जो कनेक्शन है जो रोटरी स्विच के और ट्रांसफार्मर के वो कंप्लीट हो चुके हैं। मैं आपको डायग्राम में समझा दूंगा बाद में। ये देखिए हमारे जो कनेक्शन है वो लगभग कंप्लीट हो चुके हैं। अब जो हमारे आउटपुट वायर हैं जिसमें से तीन वायर हमें दे दिए गए हैं, तो बीच वाला हमें नहीं चाहिए, बाहर के दोनों वायर हमें चाहिए होंगे जो कि पॉजिटिव और नेगेटिव के लिए होंगे। तो पहले मैं जो हमारी बैटरी पॉजिटिव के लिए यानी रेड क्लिप है वो होल में से निकाल लेता हूँ और ट्रांसफार्मर के वायर से कनेक्ट कर देता हूँ। तो ये देखिए मैं एक पॉजिटिव वायर से कनेक्ट कर देता हूँ और प्लस इसके साथ में मैं इंसुलेशन टेप से इसको इंसुलेट भी कर दूँगा। अब यहाँ पे मैं सिक्स एम्पेयर का एक डायोड ले रहा हूँ। सिर्फ आपको इस पूरे चार्जर में सिर्फ एक ही डायोड का यूज़ करना है। तो ये देखिए मैंने कनेक्शन कर दिया है उस डायोड के साथ, और जो डायोड की जो सिल्वर लाइन है वो आपको ट्रांसफार्मर की साइड रखनी है ताकि करंट रिवर्स में ना जाए। तो ये देखिए, और अम्पेयर जो अम्पेयर मीटर है उसके ऊपर एक वायर और दूसरा जो वायर है वो मैंने आउटपुट नेगेटिव के लिए कनेक्ट कर दिया है। तो ये देखिए हमारे जो कनेक्शन है वो कंप्लीट हो चुके हैं दोस्तों। अब मैं इसको पैक करके और मार्किंग वगैरह करके आपको दिखाता हूँ। ये देखिए हमारा जो चार्जर है वो कंप्लीट हो चुका है दोस्तों। इसमें से ये अपना फ्यूज़ रहेगा, पहला है ये अपना फ्यूज़ रहेगा और दूसरा हमारा ये अम्पेयर बताएगा, अम्पेयर मीटर, ये ऑन ऑफ स्विच होगा और ये करंट यानी अम्पेयर कंट्रोल स्विच होगा और ये इंडिकेटर और ये हमारे आउटपुट पॉजिटिव और नेगेटिव, प्लस और माइनस यानी रेड एंड ब्लैक। अब मैं आपको पहले कनेक्शन कर देता, कनेक्ट कर देता हूँ दो सौ बीस वोल्ट से और फिर आपको ऑन करके दिखा देता हूँ। ये देखिए ऑन करते ही इंडिकेटर आ जाएगा। ये देखिए इस चार्जर को बनाने का सबसे बेस्ट तरीका यही है दोस्तों, इसमें आपको कोई भी स्विच नहीं लगाना, कोई भी आपको ब्रिज रेक्टिफायर नहीं बनाना। तो पहले मैं आपको देखिए टच करके दिखा देता हूँ। देखिए जैसे मैं इसको शॉर्ट करता हूँ वो एम्पेयर जो है वो ख़राब हो सकती है, तो आप ऐसा ना करें, मैं आपको सिर्फ दिखाने के लिए ये कर रहा हूँ। इसका जो लोड है वो काफ़ी हैवी है दोस्तों, तो जो भी काम करें इसको अच्छे से ध्यानपूर्वक करें। पहले मैं इसका आपको वोल्टेज चेक करवा देता हूँ। इसका जो आउटपुट वोल्टेज होगा दोस्तों वो एसी में होगा, ये आपको ध्यान रखने वाली बात है कि जो भी आउटपुट होगा उसका एसी में होगा।
तो मैं इसको पहले पॉजिटिव और नेगेटिव प्रोब्स कनेक्ट कर देता हूँ, फिर मैं आपको इसका वोल्टेज चेक करवा के दिखा देता हूँ। ये देखिए इसका वोल्टेज एक जगह आ रहा है सत्रह पॉइंट चार पाँच के आसपास। और जैसे मैं करंट कंट्रोल जो हमारा स्विच है उसको रोटेट किया, यानी रोटरी स्विच को हम रोटेट करेंगे तो इसका वोल्टेज थोड़ा बहुत बढ़ता रहेगा, क्योंकि जैसे ही हम इसको रोटेट करते हैं तो साथ में अम्पेयर भी बढ़ता है, क्योंकि ये अम्पेयर के लिए बनाया गया रोटरी स्विच। तो ये देखिए जैसे ही हम रोटेट करते हैं तो हमारा जो वोल्टेज है वो इंक्रीज होता है, क्योंकि करंट भी इंक्रीज हो रहा है साथ साथ। तो अब मैं आपको बैटरी चार्ज करके दिखाता हूँ इसके साथ। ये मेरे पास एक सात अम्पेयर की ups वाली बैटरी, सात ए एच वाली ups की बैटरी है। इस चार्जर के साथ आप दोस्तों कोई भी बैटरी चार्ज कर सकते हैं, चाहे ups की हो, bike की हो, inverter की हो, या आपकी car की हो, या tractor की हो, जेसीबी की हो, bus की हो, कोई भी बैटरी आप इस चार्जर से इजीली चार्ज कर सकते हैं। जितनी ज़्यादा बड़ी बैटरी होगी उतना ज़्यादा टाइम लगेगा। तो हमारी जो बैटरी का पावर मैंने आपको चेक करवा दिया है, बारह पॉइंट तीस के आसपास है। तो इसको मैं ज़्यादा देर नहीं लगाऊंगा, दस से पंद्रह मिनट लगाऊंगा जस्ट। और दस पंद्रह मिनट में ये कितना चार्ज होता है वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। और एक जो ups की बैटरी मैंने बनाई थी, जो जिसका वीडियो आपको लिंक में नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो उसके बारे में भी मैं आपको बता दूंगा। देखिए जैसे ही आप इसको बैटरी से कनेक्ट करोगे तो अम्पेयर ये ऑटोमेटिक ही ले लेता है। फिर भी आपको दिखाने के लिए ये देखिए इसका जो लोड है चार्जिंग का वो अठारह पॉइंट तीस के आसपास आ रहा है। तो मैं तकरीबन दस से पंद्रह मिनट हो चुकी है। अब मैं आपको इसका चार्जिंग आउटपुट वोल्टेज दिखा देता हूँ, कितने, कितना ये चार्ज हुआ है। तो ये देखिए हमारा जो पिछला वोल्टेज था वो बारह पॉइंट तीस था, अब ये देखिए तेरह पॉइंट चौदह पंद्रह के आसपास चार्ज हो चुका है। तो ये काफ़ी जल्दी चार्ज कर देता है छोटी बैटरियों को, बड़ी बैटरी को चार्ज करने में काफ़ी टाइम लगता है। तो ये जो ups की बैटरी है ये मैंने ही बना के बनाई है, और जो वीडियो है उसका लिंक आपको आई बटन में भी मिल जाएगा और नीचे भी मिल जाएगा वीडियो के नीचे। तो इसको मैं पहले इसका वोल्टेज चेक करवा देता हूँ आपको। आप इसको भी चार्ज कर सकते हैं क्योंकि ये चालीस अम्पेयर तक का लोड ले सकता है। इसके ऊपर जो हमने बीएमएस लगाया है वो चालीस अम्पेयर तक लोड ले सकता है। तो इसका जो एम्पेयर है चार्जिंग का वो काफ़ी ज़्यादा रहेगा जो कि ups बैटरी से। तो जैसे ही मैं कनेक्ट करूँगा तब देखना आप इसका जो एम्पियर है वो काफ़ी ज़्यादा है। तो ये देखिए, तो मैं कुछ थोड़ी देर के लिए इसको भी लगा के दिखा देता हूँ आपको कितना जल्दी ये छोटी बैटरियों को चार्ज कर देता है ये चार्जर।
ये देखिए लगभग ये 12.32 के आसपास आ गया था। तो बहुत जल्दी छोटी बैटरियों को दोस्तों बहुत जल्दी चार्ज कर देता है ये। अब मैं आपको डायग्राम समझा देता हूँ। इसका जो डायग्राम है, सबसे पहले आप इनपुट से लीजिए, जहाँ से हमने 220 वोल्ट इनपुट, इसमें जो चार जो रोटरी स्विच के कनेक्शन है आर वन आर टू में मैंने डिनोट किए हैं यहाँ पे, ठीक है। तो इनपुट में आपको 220 वोल्ट ही देना है ट्रांसफार्मर के एक सिरे से। तो सबसे पहले इनपुट से 220 वोल्ट का एक वायर जाता है फ्यूज़ में और उसी से आउटपुट जाता है डायरेक्ट स्विच में, जो हमारा ऑन ऑफ स्विच है, जो कि ऑफ साइड में रहेगा। और उसका जो आउटपुट है वो एक ट्रांसफार्मर में जाएगा और दूसरा इंडिकेटर के अंदर जाएगा। और इंडिकेटर का जो हमारे इनपुट का जो दूसरा वायर है 220 वोल्ट का, वो रोटरी स्विच के इनपुट में जाएगा और एक इंडिकेटर का वायर रोटरी स्विच में जाएगा। तो ये जो कनेक्शन है वो कंप्लीट हो चुके हैं दोस्तों। अब ट्रांसफार्मर के जो बाकी के वायर हैं R one, R two, R three, R four, वो सेम उसी तरीके से आपको रोटरी स्विच से मैच करवा देने हैं। आर वन से are to, are one को, are to से are to को, आर थ्री को आर थ्री से। और आउटपुट में आपको दोनों वायर मिल जाते हैं। अगर आपको पता नहीं चल रहा है, मेरे को पता था तो मैंने डायरेक्ट करके दिखा दिया है। अगर आपको पता नहीं लग रहा है तो जैसे ही आप जब भी ये कनेक्शन आगे के कंप्लीट कर लें, उसके बाद में आउटपुट मल्टीमीटर से चेक कर लें तो आपको पॉजिटिव और नेगेटिव का पता लग जाएगा। तो नेगेटिव सिरे के ऊपर आपको एक सिक्स एम्पेयर का डायोड लगाना है और जिसका जो मैंने यहाँ पे डायोड दिखा दिया है, पहले मैं भूल गया था। और इसकी जो सिल्वर लाइन है मैंने यहाँ पे उल्टी लगा दी है, वो सिल्वर लाइन आपको ट्रांसफार्मर की तरफ ही रखनी है। अब ये तो हो गया दोस्तों डायरेक्ट ट्रांसफार्मर की वाइंडिंग का। अब आपको अगर ट्रांसफार्मर बारह जीरो बारह वोल्ट का मिलता है या दूसरा कोई मिल जाता है जो कि बारह जीरो बारह के ऊपर ही काम करता है, तो उसके जो कनेक्शन है वो भी मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ, क्योंकि आपको जो मैंने यूज़ की है तीन नंबर वाला ट्रांसफार्मर, ये हर जगह आपको अवेलेबल नहीं होता है। तो आपको मैं बारह जीरो बारह के कनेक्शन भी बता देता हूँ। तो आपको यहाँ पे दो डायोड ही काम में लेने हैं सिक्स एम्पेयर वाले, क्योंकि हम यहाँ पे दस एम्पेयर का जो चार्जर है वो बना रहे हैं। और जो इसकी जो ट्रांसफार्मर की जो सिल्वर लाइन है दोस्तों, सॉरी जो डायोड की सिल्वर लाइन है वो आगे की तरफ रहेगी, जहाँ से आउटपुट हम लेंगे। तो छः एम्पेयर के चार डायोड आपको चाहिए होंगे और इसका जो पॉजिटिव सिरा है वो आपको कनेक्ट कर देना है पैरेलल में, और बाकी बीच के अंदर आपको पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों एक ट्रांसफार्मर यूज़ करना है सैंतालीस सौ माइक्रोफैरेड का, पैंतीस वोल्ट का या तैंतीस वोल्ट जो भी आपको चाहिए मिल जाता है, तैंतीस वोल्ट पैंतीस वोल्ट जो भी आपको मिलता है उसी के अकॉर्डिंग आप इसका यूज़ कर सकते हैं। तो इसका जो डायोड का जो सिल्वर लाइन है वो आगे की तरफ रहनी चाहिए, चारों की चारों। तो यहाँ से जो हमारा आउटपुट होगा वो, वो ट्रांसफार्मर जो हम इसमें कैपेसिटर यूज़ कर रहे हैं सैंतालीस सौ वाला, उसके ऊपर जो पॉजिटिव और नेगेटिव है उसी के ऊपर से हमारा जो आउटपुट होगा जो कि तकरीबन 18-19 वोल्ट के आसपास होगा, जो कि 10 एम्पेयर में जाएगा। और इसके साथ ही आप एक नेगेटिव सिरे के ऊपर एमीटर यानी कि जो हमारा वोल्ट मीटर है या एम्पेयर मीटर है, एनालॉग डिजिटल जो भी आप यूज़ करते हैं, उसको नेगेटिव के एक सिरे से कनेक्ट कर दें। एक में नेगेटिव का डायरेक्ट इनपुट दे दें और दूसरे से दूसरे पॉइंट से आउटपुट ले लें। तो ये सिंपल हमारा कनेक्शन। तो इसमें आप इंडिकेटर भी लगा सकते हैं जहाँ पे टेन, टेन के रेजिस्टेंस के साथ। I hope दोस्तों वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। अगर आप यहाँ तक आए हैं तो वीडियो को लाइक ज़रूर करके जाएं, और अगर आपकी कोई क्वेरी या कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई करने का ज़रूर कोशिश करूँगा। तो मिलते हैं अगले कोई इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। ऑल द बेस्ट, बहुत बहुत धन्यवाद आपका वीडियो देखने के लिए।